नमस्का खुलेंगे दुनिया के रास राजदामा दुनिया के साथ में प्रिया पीम नरेन मुदी ने शनीवार को बिकान नेर नोरंग देसर गाउं की सबा में कहा कि हम दिल्ली से योजनाओं का पेसा भेशते हैं यहां कॉंग्रेस का पंजा जपटा मार देता है कॉंग्रेस सरकार ने चार साल में राजिस्तन का बहुत नुकसान किया है और यह बात कॉंग्रेस के नेता भी अच्छी तरह जानते है पीम ने कहा कि कॉंग्रेस का एक ही मतलब है लूट की दुकान जूट का बाजार कॉंगरेस की जूट की राज़ीती का शिकार सबसे ज़यादा राज़ास्तन का किसान हुआ है पीछले चुनाओं में किसानों का करजा माफ करने का वदा किया था इसके रेता ने 10 दिन में करजा माफ करने की कसम खाई थी दस दिन दस महीने और चार साल में भी कलजा माफ नहीं हुआ मोदी नौरंग देसर गाउं में सबा को संबोधित करे थे उन्होंने कहा यहां मोजुद भीड का उस्सा बताता है कि राजिस्तान में मोसम का पारा ही नहीं चड़ा है बल्कि कॉंगरेस सरकार के खिलाब जनता का पारा भी चड़ चुका है जब जनता का पारा चड़ता है तो सत्ता की गर्मी चड़ते और उतरते भी वक्त नहीं लगता है पेम मोदी ने कहा मुझे पता चला है कि कुछ मंतरी विधायक तो अभी से अपने सरकारी बंगले खाली करके अपने खुद के घरों में शिफ्ट होने लगे हैं अपनी हार पर इतना भरोसा सिर्फ कांग्रेस के निता ही कर सकते हैं दिया बुझने से पहले लपलपाता है मोदी ने कहा है या हर कोई एक दूसरे की टांक खीच रहा है अपने अपने जूट को मजबूत बनाने के लिए खुले आम सोधे बाजी हो रही है एक गुट के विधायकों को लूट की खुली छुट मिली हुई है अब ब्रश्टाचर की नूरा कुष्टी भौत हुई अब लोकतंतर के अखाणे में जनता जनारदन फेसला करेगी अब राजिस्तान को परिवार नहीं विकासवात चाहिए यहां पेपर लिख की पूरी इंडरेस्टी खुल गई है यानि यहां युवाओं के भविषे से खुले आम खिलवार हो रहा है उन्होंने कहा राजिस्तान में कॉंग्रेस की लूटने शिक्षाशनस्तानों को भी नहीं बक्षा यहां के शिक्षक C.M. के सामने आकर कह रहे हैं कि तबादले के लिए खुले में घूस चल रही है लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है महिनलाओं के खिलाफ अपरात के मामले में राजिस्तान सब से आगे हैं यहां रख्षक ही भक्षक बने वे हैं बलातकार के मामले में राजिस्तान नंबर वन है बलातकारियों को बचाने में पूरी सरकाल लगी रहती है कॉंगरेस ऐसी पार्टी है जो सत्ता में रहती है तो देश को खा खा कर खोकला करती है जब सत्ता से बाहर रहती है तो देश को विदेश में जाकर बदनाम करती है पीएम मोदी ने कहा सीएम गहलोथ अपने बेटे का भवश बचाने में लगे हुए हैं प्रदेश के बेटिये बेटियों से कोई मतलब नहीं कई मंदरी इसे लेकर उन पर खार खाये हैं हमारी सेना के जवान इतने सालों से वन रेंक वन पेंशन की मांग करे थे सालों तक कांग्रेस की सरकार ने उसकी उपेक्षा की सेना के काम में भी ये लोग जूट से बाज नहीं आए हमारी सरकार ने वन रेंक वन पेंशन लागो किया पूरु सेनीकों को इसके तहट करीब 65 हज़ा रुपे मिल रहे हैं इससे पहले भाशन की शुरुआत में मोदी ने कहा यहां की बात देश में कहीं भी सुने मूँ में पानी आ जाता है यहां के रजगुलो की मिठास पूरी दुनिया में फेमस है मुझे सावन के महिने में आने का सोभा के मिला ऐसे ही बने रहे हैं राजनमा दुनिया के साथ नहीं लेखाद है